हिट एंड रन कानून के नए प्राबधान को लेकर ट्रांसपोर्ट नगर वैपारी एसोसियेशन ने टीपी नगर में नारेबाजिकर प्रदा सुन किया है और हुए नए प्राबधान पर चुनता जाहिर करते हुए केंदर सरकार से कानून पर पुनरबिचार करने की मांग की एसोसियेशन के बैनर तले ट्रक चालक और ट्रांसपोर्ट वैपसाइट टीपी नगर गैड पर जमा हुए ट्रांसपोर्टरों ने कहा कि हिट एंड रन केस के नए प्राबधानों से ट्रक चालकों में भैं का माहौल हो गया है कर ट्रक चालक नौकरी छोड़कर जा चुके एसे में ट्रांसपोर्ट कारोबार खत्रे में पहुँच चुका है नए कानून के तहर द्रुघटना के इस्तिती में ट्रक चालक पर सात लाग रुपे का जुर्माना और दस साल की कैद की सजा का प्राबधान किया गया है जिसे ट्रक चालक का मासिक बेतन 18,000 रुपे है इ चालक इस वेफसाय को छोड़ चुके हैं जिसे की ट्रांसपोर्ट कारोबार के साबनी समस्वे खड़ी हो चुकी है हलदवानी से दीपक अधिकारी की रिपार्ट देखें इस विशे में मैं यह कहना चाहूंगा कि यह भारी रोस है चालक परी चालकों में जिस प्रकार से यह हिट एंड रंड एक नया कानून जो भारत सरकार लेकर आई है इस पे माने ने सब्सक्राइब परिवान मंत्री श्री नितिन गटकरी जी को और देश के कानून म जीजू जी को पूर्ण विर्चार करना चाहिए आज आर्थिक संक्राइब हमारे लिए सबसे में चीज यह है यह कानून हमारे लिए बहुत ही गलत है और यह जो हिट हिनन का केस है इसको आप जो पुलिस कह रही है कि आप कॉल करोगे 112 में कॉल करके बताओगे यह 112 में कॉ तो कहीं पर चौकी है और 112 में कॉल करने तक तो हमारे साथ बहुत कुछ हो जाएगा यह कानून बहुत गलत बना हुए है जो हम बच्पन से अब तक गाड़ी चला रहे है जिस जो कानून आय तक था वही रहना जीए आगे जो कानून काला कानून बनाया यह गलत है क्योंकि जब हमसे कोई अक्सिडेन हो जाए हम सजा काड़ेंगे एंदर मामने के अंदर अब ड्राइवर यह अपनी जान बचाएगा वहां पर यह फिर अभी आपको मालम होगा कि केंच सरकार ने एक कानून पास किया हीट अन नन का उसमें क्या है कि जो किसी भी अगर ट्रक चाला गया किसी भी वक्ति से अगर कोई एक्सिडेन हो जाता है तो उसमें उसको दस साल की सजा और 7 लाक रुपे का जुनमाना है तो मेरा सरकार से यह कहना है कि